हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? राम जी की पाठशाला में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और जिन लोगों ने एसआई, क्या एसआई, जिन लोगों ने एसआई गोपनीय, ठीक है, एसआई गोपनीय, मैं थोड़ा सा और इसको बड़ा कर देता हूँ, एसआई गोपनीय और ASI लेखा और क्लर्क की परीक्षा को दिया था, उन लोगों के लिए एक बहुत बड़ा Notice आ गया है। आज ही का Notice है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, 31 दिसंबर 2021 उन लोगों के लिए Notice आया है DV/PST के संदर्भ में, यानी कि उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और उनके पीएसटी यानी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के संबंध की संबंध में जो प्रक्रिया है, किस प्रक्रिया को फॉलो किया जाएगा, वो चीज आपके सामने है। और आप इस चीज को बिल्कुल मान सकते हैं कि ये यूपीएसआई वाले मामले में भी बिल्कुल इसी तरह से चीजें होने वाली हैं। तो आप लोग बिल्कुल तैयार रहिए। अब कोई कोई ही दिन ऐसा जा रहा है जब आपको ये सब चीजें इंपॉर्टेंट हैं। तो ये एसआई ASI वालों के लिए तो Notice है ही, ये एसआई वालों के लिए भी Notice है, इसलिए ध्यान से पूरा Notice देखो। अभी अभी साइट पे थोड़ी देर पहले ये हुआ था, देखो ये भर्ती बोर्ड की साइट यहाँ पर खुली हुई है और इसमें जब पहले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो मैंने पहले ही खोल रखा है, तो ये यहाँ पर पूरा का पूरा Notice हमको दिखाई दे रहा है। अब इसमें सारी चीजें मैं आपको फटाफट समझा देता हूं, आप लोग देख लो एक बार। यहाँ पे देखो आप, इसमें क्या बोला गया है कि उत्तर प्रदेश पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय, और ये पूरा का पूरा लिखा हुआ है यहाँ पे कि पदों पर सीधी पदों पर सीधी भर्ती हेतु निर्दिष्ट लिखित परीक्षा में सफल पाए गए अभ्यर्थियों में से रिक्तियों की कुल संख्या को दृष्टिगत रखते हुए बोर्ड द्वारा श्रेष्ठता के आधार पर अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा के लिए बुलाए जाने वाले अभ्यर्थियों की संख्या को विनिश्चित किया जाएगा। ठीक है, इस हेतु बुलाए गए अभ्यर्थियों को से अभिलेखों की समीक्षा एवं शारीरिक मानक परीक्षा में सम्मिलित होने की अपेक्षा की जाएगी। अब इंपॉर्टेंट सब चीजें समझते रहना। यह परीक्षण ये परीक्षण समिति के द्वारा होगा, इसमें समिति में ये, ये लोग हैं, हम लोगों को इन चीजों से कोई खास मतलब नहीं है। अब हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज क्या है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पे ये है, ये पॉइंट समझो आप, जहां विद्यमान शासनादेशों के अनुसार अनुसूचित जाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, ओबीसी, अल्पसंख्यक एवं किसी श्रेणी जिसका प्रतिनिधित्व उपरोक्त दल में आवश्यक हो, वहां उनके प्रतिनिधित्व को सुनिश्चित करने के लिए बोर्ड द्वारा संबंधित जिले के पुलिस अधीक्षक द्वारा निर्दिष्ट अतिरिक्त ये पूरी जानकारी यहाँ पे लिखी हुई है, आप यहाँ पे देख लीजिए। अब ये पॉइंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तीसरा यहाँ पे, जो आपके मूल अभिलेखों का मिलान, यानी कि जो आप अपने डॉक्यूमेंट्स को लेके जाएंगे उनका मिलान आवेदन पत्र में उपलब्ध कराई गई सूचना तथा अपलोड किए गए प्रमाण पत्रों से किया जाएगा। यानी कि जो डॉक्यूमेंट आप लेके जाएंगे और जिस समय आपने एप्लीकेशन फॉर्म भरा था तो उस समय आ, उस समय जो आपने अपलोड किए थे, जो जानकारी दी थी, उनसे इनका मिलान किया जाएगा। अभिलेखों की समीक्षा के दौरान बोर्ड किसी समिति द्वारा किसी प्रकरण का कोई संशय होने के कारण संदर्भित किए जाने पर अथवा सीधे उनके संज्ञान में लाए जाने पर बोर्ड अपने स्तर से निर्णय लेकर निर्देश जारी कर सकता है। यानी कि अगर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान कोई भी गड़बड़ी मिलती है तो बोर्ड अपने स्तर से कार्रवाई कर सकता है। आगे देखो यहाँ पे अब इंपॉर्टेंट चीज़ है, अभिलेखों की डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान, है ना, या उसके बाद भी, पश्चात भी किसी समय किसी अभिलेख को छल साधित, मतलब गलत तरीके से, गलत मतलब फर्जी आपने बनवा लिया, ऐसे कोई मिलते हैं तो आवेदक का अभ्यर्थन यथास्थिति बोर्ड अथवा नियुक्त प्राधिकारी के विवेकानुसार निरस्त किया जाएगा, आपका कैंडिडेचर आपका खत्म हो जाएगा और यथास्थिति आपराधिक मामला, यानी कि आप पे केस चला जाएगा और आवश्यक कार्रवाई होगी यदि आपने गलत जानकारी या फर्जी डॉक्यूमेंट अपने बनवाए होंगे। ठीक है, अब यहाँ पे आप आगे की चीज देख लो। अब यहाँ पे देखो, उक्त समिति द्वारा अभ्यर्थियों के शारीरिक मानक परीक्षण की कार्रवाई तत्समय संपादित की जाएगी। जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तभी आपका फ़िज़िकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, ये चीज आपको यहाँ पे ध्यान रखनी है। क्या क्या है, पुरुषों के लिए हाइट होगी, हाइट और चेस्ट होगी, तो जनरल, ओबीसी और एससी के लिए जो पुरुषों की हाइट है वो है एक सेंटीमीटर, ठीक है, और जो एसटी के पुरुष हैं, एसटी जो शेड्यूल्ड ट्राइब से हैं, उनकी एक सौ छप्पन सेंटीमीटर है। ठीक है, अब सीना का देख लेते हैं, छाती जो जनरल है, एससी और ओबीसी है, उनके लिए सीने की माप होनी चाहिए 77 सेंटीमीटर और फुला के 5 सेंटीमीटर का फुलाव होना चाहिए, 82 सेंटीमीटर होना चाहिए, जबकि एसटी के लिए ये है 75 सेंटीमीटर नॉर्मल और 80 सेंटीमीटर वो होना चाहिए, मतलब फुलाव आपका 5 सेंटीमीटर का होना चाहिए। आई थिंक उसमें जो है एसआई में जो है आपका वो 168 सेंटीमीटर है और जो आपकी चेस्ट है वो इतनी ही मुझे लगता है उसमें मांगी जा रही है, है ना। इसमें देखो न्यूनतम 5 सेंटीमीटर का फुलाव होना अनिवार्य है, ये कोई मतलब ज्यादा बड़ी बात नहीं है, ठीक ठाक से आप प्राणायाम वगैरह करेंगे तो ये चीजें हो जाएँगी। महिलाओं के लिए हाइट है जनरल ओबीसी एससी, है ना, यूआर ओबीसी और एससी के लिए महिलाओं की ऊंचाई है न्यूनतम 150 सेंटीमीटर और एसटी फीमेल कैंडिडेट के लिए यह है 145 सेंटीमीटर, ठीक है। और आ, मतलब इसमें और कोई क्राइटेरिया नहीं है, हाइट का ही क्राइटेरिया है। वजन के लिए इंपॉर्टेंट बात है कि महिलाओं का न्यूनतम वजन 40 किलो होना चाहिए, अगर 40 किलो से कम है तो फिर दिक्कत वाली बात है। बाकी ये सब चीजें हैं यहाँ पे और ये सारा का सारा नोटिस इस तरह से लिखा गया है, आप एक बार इस नोटिस को भी देख लीजिए। तो ये इंपॉर्टेंट जानकारी आप लोगों के लिए अभी अभी आई, तो मैंने आपको ये सारी जानकारी अभी दे दी है। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे राम जी की पाठशाला, मैं हूँ राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।